हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और advance structure. तो आइए देखते हैं वो advance structure क्या है। कभी-कभी हमें अपने डेली लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे सच में वह मुंबई जा रही है, सच में मैं अंग्रेजी बोलना चाहता हूँ, सच में मैं बहुत खुश हूँ। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं literally. इसका हिंदी मीनिंग है सच में, वाकई में, या फिर आप कह सकते हैं असल में। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले literally आएगा, इसके बाद फ्रेंड्स कॉमा लगाएंगे और इसके बाद कंप्लीट सेंटेंस लिखा जाएगा। और फ्रेंड्स जो हमारा सेंटेंस होगा वो बोलने के अकॉर्डिंग किसी भी टेंस में हो सकता है। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। सच में मैं बहुत खुश हूँ। Literally I am over the moon. Literally I am over the moon. Friends over the moon का मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुश होना। नेक्स्ट, सच में मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। Literally I am not lying. Literally I am not lying. वाकई में वह यहाँ नहीं आएगी। Literally she will not come here. Literally she will not come here. वाकई में मैं कल घर पर नहीं था। Literally I was not at home yesterday. Literally I was not at home yesterday. सच में मैं अंग्रेजी बोलना चाहता हूँ। Literally I want to speak English. Literally I want to speak English. सच में वह मुंबई जा रही है। Literally she is going to Mumbai. Literally she is going to Mumbai. That's it friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, सच में मैं आपको पसंद करता हूँ। तो फ्रेंड्स इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.